ठीक है, तो हमारा अगला टॉपिक है naturalhistoryofdisease. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहाँ से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारे concept of health and diseases वाले चैप्टर का अगला topic, that is naturalhistoryofdisease. अब भाई ये naturalhistoryofdisease का मतलब क्या होता है? naturalhistoryofdisease का मतलब होता है कि अगर एक बीमारी को उसके हाल पे छोड़ दिया जाए, उसके हाल पे छोड़ दिया जाए का मतलब क्या है? कोई भी ट्रीटमेंट नहीं दिया जाए, कोई भी प्रिवेंटिव मेजर अगर इस्तेमाल नहीं की जाए, तो वो डिजीज़ कैसे कैसे आगे बढ़ती है, यानी कैसे वो इवॉल्व होती है over a period of time, अपनी शुरुआती स्टेज से लेके अपने टर्मिनेशन तक, उसको कहते हैं naturalhistoryofdisease. अभी जो टर्मिनेशन होता है ये अलग-अलग तरीके से हो सकता है। या तो इंसान जिसमें वो बीमारी हुई है वो अपने आप ठीक हो जाएगा, या तो वो बीमारी उस इंसान में कोई डिसेबिलिटी करके जाएगी, और या तो वो बीमारी उस इंसान को निपटा देगी, मर जाएगा वो इंसान। तो ये होती है naturalhistoryofdisease. फिर से समझाता हूँ, naturalhistoryofdisease, disease का मतलब होता है अगर एक बीमारी को उसके या एक इंसान को बीमार छोड़ दिया जाए, या एक इंसान के साथ आपने एक होस्ट के साथ एजेंट को छोड़ दिया है और एक एनवायरनमेंट में उस होस्ट में एजेंट का ट्रांसमिशन हो रहा है और फिर वो होस्ट बीमार पड़ जाता है, तो कैसे वो बीमारी अपनी अर्ली स्टेज से अपने टर्मिनेशन की तरफ जाएगी और आगे जाके या तो रिकवरी, डिसेबिलिटी या डेथ करा सकती है, in the absence of any disease, in the absence of any treatment और प्रिवेंशन। समझ गए? इसको कहते हैं naturalhistoryofdisease, यानी कि नेचुरली अकरिंग चीज़ है, अपने आप आगे बढ़ने दो, एजेंट होस्ट एनवायरनमेंट तीनों का एक दूसरे के साथ छोड़ दो, फिर एजेंट होस्ट के अंदर घुसेगा, या अगर होस्ट अच्छा होगा तो कुछ नहीं होगा एजेंट होस्ट को, अगर इम्यूनिटी अच्छी नहीं होगी तो एजेंट होस्ट इंटरेक्शन होगा, साइन सिम्टम आएंगे, बीमार होगा, या तो रिकवरी हो जाएगी, मर जाएगा, डिसेबिलिटी हो जाएगी। मगर ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन अगर नहीं दोगे तब नेचुरली सब कुछ होगा। ठीक, तो ये जो naturalhistoryofdisease होती है ना, ये हम हर बीमारी के लिए पढ़ते हैं। जब नई नई कोई बीमारी आती है तो हर बीमारी के लिए हम naturalhistoryofdisease उसकी जानने की कोशिश करते हैं, क्या कोर्स ऑफ डिजीज़ है, आगे जाके क्या-क्या करा सकती है। इसी से तो हमको पता चला कि भाई कोरोना जो होता है वो कितने समय में उसके साइन एंड सिम्टम आते हैं, that is हमको इंक्यूबेशन पीरियड पता चला। फिर आगे जाके क्या-क्या चीज़ें वो करा सकता है, यानी कि हमको कॉम्प्लिकेशंस का पता चला उससे। उसके अलावा साइन एंड सिम्टम्स भी आगे जाके हमको पता चले क्या-क्या क्या-क्या अलग-अलग साइन एंड सिम्टम्स हैं और किन-किन वजहों से मौतें होती हैं उसमें, वो भी पता चला। तो हमने naturalhistoryofdisease अभी-अभी एक बीमारी की देखी है, that is corona की।
अब अगर आपको कोई बीमारी की नेचुरल हिस्ट्री पता लगानी है तो सबसे अच्छी तरह की स्टडी कौन सी होती है? हमने एपिडेमियोलॉजी वाले चैप्टर में बहुत सारी अलग अलग तरह की ऑब्जर्वेशनल स्टडी पढ़ी थी, एक्सपेरिमेंटल स्टडी पढ़ी थी, एनालिटिकल पढ़ी थी हमने। सबसे अच्छी होती है कोहार्ट स्टडी नेचुरल हिस्ट्री का पता लगाने के लिए, जिसका दूसरा नाम होता है लॉन्गिट्यूडनल स्टडी। अगर आपको याद हो तो कोहार्ट स्टडी में क्या होता था, हमने एक कोहार्ट सेलेक्ट करते थे, यानी कि हमारा ये जो कोहार्ट होता था ये ग्रुप ऑफ पीपल होता था। उसके बाद हम समय से आगे जाते थे, देखते थे कि भाई किसको एक्सपोजर हुआ और किसको एक्सपोजर नहीं हुआ। फिर जिसको एक्सपोजर हुआ उसको इनको फिर हम फॉलो अप करते थे और हम देखते थे जिनको एक्सपोजर हुआ इनमें से कितनों को डिजीज़ हुई और कितनों को डिजीज़ नहीं हुई। वहीं हम जिनको एक्सपोजर नहीं हुआ उनमें भी फॉलो अप करते थे और देखते थे कितनों को डिजीज़ हुई और कितनों को डिजीज़ नहीं हुई। तो एक्चुअली क्या हो रहा है, एक बीमारी की नेचुरल हिस्ट्री इसी में तो समझ में आई। धीरे धीरे समय से आगे चलते जाओ, चलते जाओ, चलते जाओ और देखते जाओ भाई कब साइन एंड सिम्टम आ रहे हैं, कब बीमारी हो रही है, कब इंसान मर रहा है या रिकवर हो रहा है। तो सबसे अच्छा तरीका क्या है naturalhistoryofdisease का पता लगाने का? कोहार्ट स्टडी या लॉन्गिट्यूडनल स्टडी। अब naturalhistoryofdisease जो होती है ना, उसके मुख्यतः दो फेजेस होते हैं। एक होता है प्री पैथोजेनेसिस फेज और एक होता है pathogenesis phase. Pre pathogenesis phase, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, प्री पैथोजेनेसिस फेज इंसान के बाहर, बाहर के वातावरण यानी कि एनवायरनमेंट में होता है। यहाँ पे एजेंट, होस्ट और एनवायरनमेंट आपस में इंटरेक्ट करते हैं, डिजीज नहीं हुई है यहाँ पे। पैथोजेनेसिस फेज में क्या होता है, पैथोजेनेसिस फेज कहाँ पे होती है, इंसान के अंदर होती है। ये देखो, ये एजेंट जो है ये इंसान के अंदर घुस गया और इसीलिए यहाँ से पैथोजेनेसिस फेज आपकी शुरू होती है। फिर एजेंट होस्ट इंटरेक्शन होता है, साइन सिम्टम आते हैं वगैरह वगैरह। ठीक, तो आपको ये याद रखना है कि naturalhistoryofdisease की दो फेजेस होती है, प्री पैथोजेनेसिस फेज और pathogenesis phase. Pre pathogenesis phase इंसान के बाहर एनवायरनमेंट में टेक प्लेस करती है, जबकि पैथोजेनेसिस फेज इंसान के अंदर, मैन के अंदर होती है। ठीक, अब अलग-अलग हम देखेंगे कि भाई प्री पैथोजेनेसिस फेज है क्या। पहली चीज़ भाई, प्री पैथोजेनेसिस फेज जो है वो बीमारी के शुरू होने के पहले होती है, जब एजेंट जो है वो होस्ट के अंदर घुसा नहीं है, मगर वो सारे फैक्टर्स जो बीमारी कराते हैं वो एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है। वो फैक्टर्स कौन-कौन से हैं, बट ऑब्वियसली तीन मेन फैक्टर्स होते हैं, एजेंट, होस्ट और एनवायरनमेंट। और इन्हीं के इंटरेक्शन से पता चलता है कि भाई बीमारी होगी कि नहीं। तो ये देखो हमारी ये प्री पैथोजेनेसिस फेज है, इसमें क्या होता है, एजेंट है, होस्ट है और एनवायरनमेंट है, और इन तीनों के बीच में इंटरेक्शन हो रहा है। अब ये डिसाइड करेंगे कि भाई बीमारी होगी कि नहीं। अब अगर आपको इससे बचाव करना है तो यहाँ पे आप प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन कर सकते हो।
प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन हम अगले टॉपिक में levels of prevention and modes of intervention पढ़ेंगे। यहाँ पे जानने की चीज़ भाई, प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन कब करते हैं? जब रिस्क फैक्टर तो प्रेजेंट होते हैं लेकिन डिजीज़ प्रेजेंट नहीं होती है। तो वही तो हमने बोला कि भाई साहब रिस्क फैक्टर तो प्रेजेंट हैं मगर डिजीज़ प्रेजेंट नहीं है, और इसीलिए हम प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन यहाँ पे करते हैं। अब प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन के दो मोड्स ऑफ इंटरवेंशन होते हैं, that is health promotion and specific protection. ये हम अगले टॉपिक में पढ़ेंगे। तो अभी जानने के लिए बस इतना काफ़ी है कि प्री पैथोजेनेसिस फेज में हम प्राइमरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन करते हैं। क्यों करते हैं मैंने बता दिया। अब आता है पैथोजेनेसिस फेज। पैथोजेनेसिस फेज में क्या होता है? पैथोजेनेसिस फेज में वहाँ इंटरेक्शन हो गया था ना, अब यहाँ पे पैथोजेनेसिस फेज में डिजीज एजेंट जो है वो होस्ट के अंदर घुस गया। तो देखो ये आया एजेंट होस्ट के अंदर घुस गया है। उसके बाद एजेंट होस्ट इंटरेक्शन होगा। एजेंट होस्ट इंटरेक्शन होने के बाद क्या होता है, एजेंट जो होता है इंसान की बॉडी में मल्टीप्लाई करता है, फिर फिजियोलॉजिकल चेंजेस लाता है, यानी कि फिर साइन एंड सिम्टम्स आते हैं। अब साइन एंड सिम्टम्स आ गए, इंसान बीमार पड़ गया। अब तीन चीज़ें हो सकती हैं भाई, या तो उसकी इम्यूनिटी अच्छी है तो वो रिकवर हो जाएगा, इम्यूनिटी ख़राब है तो या तो डिसेबिलिटी हो जाएगी कोई, और या तो भाई अपना निपट जाएगा। तो ये तीन चीज़ हो सकती हैं। अब इलनेस हो गई है तो वो उसमें इलनेस में भी तीन चीज़ें करा सकता है वो, या तो क्लिनिकल केस करा सकता है यानी कि साइन सिम्टम प्रेजेंट है, या तो सब clinical case sign symptom present नहीं है, या फिर कैरियर बना सकता है उसको, होस्ट को। तो ये सारी चीज़ें आपको पैथोजेनेसिस फेज में देखने को मिलती है। अब पैथोजेनेसिस फेज में ना कौन से लेवल का प्रिवेंशन आप कर सकते हो, ये आपको सवाल आता है। तो पैथोजेनेसिस फेज में सेकेंडरी प्रिवेंशन या टर्शरी प्रिवेंशन कर सकते हो। क्यों? देखो सेकेंडरी प्रिवेंशन कब करते हैं, जब डिजीज़ तो है मगर डिसेबिलिटी नहीं है तब। तो यहाँ पे देखो डिजीज़ तो आ गई है, उसके बाद डिसेबिलिटी अभी नहीं, जब तक नहीं आएगी तब तक आप सेकेंडरी प्रिवेंशन कर दो। सेकेंडरी प्रिवेंशन के मोड ऑफ इंटरवेंशन दो होते हैं, that is early diagnosis and treatment. In case अगर डिसेबिलिटी भी आ गई तब आप टर्शरी लेवल का प्रिवेंशन करते हो। टर्शरी लेवल का प्रिवेंशन जब आप करते हो तो उसमें क्या करते हैं, डिसेबिलिटी तो आ गई है तो डिसेबिलिटी को लिमिट कर दो और रिहेबिलिटेशन कर दो। तो पैथोजेनेसिस फेज में आप दो तरह के प्रिवेंशन कर सकते हो, या तो सेकेंडरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन या तो tertiary level of prevention, depending on the disability है कि नहीं है, ठीक। और इसीलिए स्क्रीनिंग ऑफ डिजीज़ जो होता है वो किसी भी बीमारी का प्रोग्नोसिस और सर्वाइवल बहुत इंप्रूव कर सकता है, क्योंकि स्क्रीनिंग से आपको अर्ली डायग्नोसिस हो जाता है। अर्ली डायग्नोसिस हो गया तो आगे जाके बीमारी होगी नहीं या डिसेबिलिटी तो होगी नहीं। इसलिए सर्वाइवल और प्रोग्नोसिस दोनों बढ़ाने के लिए आपको बीमारी की स्क्रीनिंग करनी चाहिए। अब ये जो पैथोजेनेसिस फेज है ना, ये भी दो भागों में विभाजित होती है, अर्ली पैथोजेनेसिस फेज और late pathogenesis phase. Early pathogenesis phase pre symptomatic phase होती है, यानी सिम्टम आने के पहले वाली फेज अर्ली पैथोजेनेसिस फेज है। ये देखो यहाँ एजेंट होस्ट के अंदर घुसा था, फिर एजेंट होस्ट इंटरेक्शन हुआ था, बस।
यहाँ तक की जो आपकी ये फेज़ होगी ना, ये आपकी होगी अर्ली पैथोजेनेसिस फेज, क्योंकि अभी साइन एंड सिम्टम नहीं आए हैं। उसके बाद एजेंट होस्ट इंटरेक्शन होने के बाद साइन एंड सिम्टम आ गए, उसके बाद बीमार हो गया, फिर या तो रिकवर या तो डिसेबल या तो डेथ हो जाएगी। ये वाली जो फेज़ है ना, ये आपकी होती है लेट पैथोजेनेसिस फेज, जिसमें साइन एंड सिम्टम समय के साथ आ जाते हैं। ठीक, तो पैथोजेनेसिस फेज आपको पता होनी चाहिए क्या होती है, उसके बाद कहाँ होती है, पैथोजेनेसिस फेज क्या होती है, एजेंट होस्ट के अंदर घुस गया है, मल्टीप्लाई किया, साइन सिम्टम आ गए, या तो रिकवर, डिसेबिलिटी, डेथ करा दिया, क्लिनिकल, सब क्लिनिकल केस या कैरियर करा दिया। सेकेंडरी और tertiary level of prevention possible है। इसके दो पार्ट होते हैं, early pathogenesis, late pathogenesis. Early pathogenesis जो होता है उसमें साइन सिम्टम नहीं आते, इसलिए इसको प्री सिम्टोमेटिक फेज कहते हैं, और लेट पैथोजेनेसिस इसमें साइन एंड सिम्टम आ चुके होते हैं। ठीक, तो ये है आपकी पूरी naturalhistoryofdisease. देखो हमने पढ़ा था ना कि भाई naturalhistoryofdisease में कितनी फेजेज होती हैं, तो naturalhistoryofdisease में दो फेजेज हैं, एक है प्री पैथोजेनेसिस फेज, एक है pathogenesis phase. Pre pathogenesis phase में हमने पढ़ा था कि भाई डिजीज़ तो नहीं होती है लेकिन फैक्टर्स होते हैं। तो ये देखो फैक्टर्स हैं, एजेंट, होस्ट और एनवायरनमेंट, तीनों फैक्टर हैं, तीनों का आपस में इंट्रैक्शन हो रहा है और ये डिसाइड करेगा बीमारी होगी कि नहीं होगी। ये सब कुछ किसके अंदर हो रहा है? ये सब कुछ एनवायरनमेंट में हो रहा है, होस्ट के अंदर अभी कुछ नहीं हो रहा है। ठीक, तो ये तो हो गई तुम्हारी प्री पैथोजेनेसिस फेज। तो इसके अंदर अगर डिजीज़ नहीं हुई है अभी, तब आप कौन से लेवल का प्रिवेंशन कर सकते हो? प्राइमरी प्रिवेंशन कर सकते हो। उसके लिए हेल्थ प्रमोशन और स्पेसिफिक प्रोटेक्शन इसके मोड्स ऑफ इंटरवेंशन होते हैं। अब भाई साहब एजेंट जो है वो होस्ट के अंदर घुस गया है, तो ये कौन सी स्टेज शुरू हो गई? जब एजेंट होस्ट के अंदर घुस जाता है तब हमारी पैथोजेनेसिस फेज शुरू हो जाती है। पैथोजेनेसिस फेज में एजेंट होस्ट के अंदर घुस गया, एजेंट होस्ट इंटरेक्शन हो गया है, साइन एंड सिम्टम आ गए हैं, इंसान बीमार पड़ गया है। तो याद रखने वाली चीज़, पैथोजेनेसिस फेज में होस्ट के अंदर होती है पैथोजेनेसिस फेज और डिजीज़ इसमें हो चुकी होती है। इसमें पैथो-, प्री पैथोजेनेसिस फेज में डिजीज़ नहीं हुई होती क्योंकि एजेंट होस्ट के अंदर नहीं घुसा है। ठीक, इसमें डिपेंडिंग ऑन द डिसेबिलिटी आप दो चीज़ कर सकते हो, या तो सेकेंडरी लेवल ऑफ प्रिवेंशन कर सकते हो या टर्शरी। अगर डिसेबिलिटी नहीं हुई है तो आप अर्ली डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट कर दो, सेकेंडरी प्रिवेंशन। अगर डिसेबिलिटी हो गई है तो आप टर्शरी प्रिवेंशन करोगे, दैट इज डिसेबिलिटी लिमिटेशन या रिहेबिलिटेशन। ये दो इसके मोड ऑफ इंटरवेंशन है। ये जो पैथोजेनेसिस फेज है ये, ये भी दो भागों में विभाजित होती है, एक होती है अर्ली पैथोजेनेसिस फेज और एक होती है late pathogenesis phase. Early pathogenesis phase कौन सी होती है? जो प्री सिम्टोमेटिक फेज होती है, जब सिम्टम नहीं आए हैं। लेट पैथोजेनेसिस फेज जिसमें साइन एंड सिम्टम आ चुके होते हैं, उसके बाद वो और उसके बाद वाली को लेट पैथोजेनेसिस फेज कहते हैं। ठीक, तो इतनी चीज़ें आपको at least naturalhistoryofdisease में पता होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की, तो भाई साहब naturalhistoryofdisease भी स्टार क्वेश्चन है। आपको थ्योरी एग्जाम में naturalhistoryofdisease कहीं ना कहीं तो फंसेगा, या तो आपको लॉन्ग क्वेश्चन में फंस सकता है या तो आपको शॉर्ट नोट में फंस सकता है। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा में आपसे सीधा पूछ लिया जाता है कि बात बताओ naturalhistoryofdisease समझा दो, तो वही समझाना है कि भाई बिना ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन के डिजीज़ को आगे बढ़ने दिया जाए, उसके अर्ली स्टेज से टर्मिनेशन तक, और फिर देखो क्या होता है। वाइवा का दूसरा सवाल, कौन सी स्टडी करोगे आप naturalhistoryofdisease का पता लगाने के लिए, तो कोहार्ट स्टडी करोगे, बट ऑब्वियसली। वाइवा का तीसरा सवाल कि पैथोजेनेसिस फेज कहाँ होती है और प्री पैथोजेनेसिस फेज कहाँ होती है, तो वाइवा में ये भी पूछा जाता है, एक एनवायरनमेंट में और एक इंसान के अंदर। प्री पैथोजेनेसिस में वाइवा में पूछा जाता है कौन से लेवल का प्रिवेंशन कर सकते हो, तो प्राइमरी लेवल का। क्या इसमें बीमारी होती है? नहीं, इसमें बीमारी नहीं होती, सिर्फ फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। उसके अलावा पैथोजेनेसिस फेज, पैथोजेनेसिस फेज में वाइवा कि भाई इसमें बीमारी हो गई है, हाँ, क्योंकि एजेंट होस्ट के अंदर घुस गया। दूसरी चीज़ कहाँ होती है, तो होस्ट के अंदर ही होती है। और तीसरी चीज़ कौन से लेवल का प्रिवेंशन, तो ये भी वाइवा में पूछा जाता है, तो प्राइमरी आई मीन सेकेंडरी या टर्शरी लेवल का प्रिवेंशन। वाइवा में एक और चीज़ पूछी जाती है, भाई अर्ली और लेट पैथोजेनेसिस फेज बता दो, तो अर्ली जो कि प्री सिम्टोमेटिक होती है, लेट जिसमें साइन एंड सिम्टम आ चुके होते हैं। उसके अलावा ना आपको एक और क्वेश्चन आता है थ्योरी में कि आप फ्लो चार्ट बनाओ, फ्लो चार्ट बनाओ naturalhistoryofdisease का, तो एटलीस्ट इतना तो बना देना पूरा, तो आपको नंबर मिल जाएंगे। ठीक, तो ये तो हो गए वाइवा के सवाल और थ्योरी के। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज़ की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड में, वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज़ हैं। तो एक क्वेश्चन तो मुझे एमसीक्यू के रूप में यही मिला था कि भाई naturalhistoryofdisease का मतलब क्या होता है, तो वही डिजीज़ को अपने हाल पे छोड़ दो, अर्ली स्टेज से टर्मिनेशन तक देखो क्या, और फिर कोई एब्सेंट ऑफ ट्रीटमेंट या प्रिवेंशन नहीं देना। दूसरा एमसीक्यू मुझे मिला था कि भाई कौन सी स्टडी बेस्ट होती है, तो आपको ना कोहार्ट स्टडी नाम याद रहता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए भैया कोहार्ट स्टडी का दूसरा नाम लॉन्गिट्यूडनल स्टडी, और ये एक्चुअली ऑप्शन में दिया हुआ था आंसर, तो आपको पता होना चाहिए। उसके अलावा एक एमसीक्यू मुझे मिला था कि प्री पैथोजेनेसिस फेज में ऑनसेट ऑफ डिजीज़ होती है कि नहीं, तो नहीं, pre pathogenesis phase onset of disease के पहले वाली स्टेज को कहते हैं। उसके अलावा एक और क्वेश्चन एमसीक्यू मिला था कि क्या डिजीज एजेंट इंसान के अंदर घुस चुका होता है? नहीं, डिजीज एजेंट इंसान के अंदर नहीं घुसा होता है, मगर फैक्टर्स प्रेजेंट होते हैं।
ठीक है। उसके बाद पैथोजेनेसिस फेज के लिए भी मुझे एक क्वेश्चन मिल रहा था कि इसमें एंट्री होती है कि नहीं, तो पैथोजेनेसिस फेज में डिजीज एजेंट की एंट्री हो चुकी होती है। इसके टर्मिनेशन के रूप में आपको सब क्लिनिकल केस भी मिल सकता है। और कौन से लेवल का प्रिवेंशन, इस पे भी एक क्वेश्चन आया था, तो टर्शरी लेवल का प्रिवेंशन पैथोजेनेसिस की प्री पैथोजेनेसिस, तो पैथोजेनेसिस में करना है आपको, ठीक। उसके अलावा आपको अगर प्रोग्नोसिस और सर्वाइवल बढ़ाना है पैथोजेनेसिस फेज में तो क्या करोगे, तो आप स्क्रीनिंग कर लो। ये भी एक एमसीक्यू मुझको मिला था। तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको naturalhistoryofdisease में पता ही होनी चाहिए। Thank you.